आज मैं जा रहा हूँ एक बहुत ही खुब्सुरत सिनेमेटिक लोकेशन पर लेकिन इस जगह के सुन्दर्टा पर मत जाईए इस जगह के बारे में आज मैं कुछ ऐसी बाते बताने जा रहा हूँ कि आपके रौंगते खड़े हो जाएंगे तो मेरे साथ बने रहिए मैं हूँ आपका होस्त और दोस्त भर्गव तो मैं अब पहुंशने वाला हूँ वहाँ पर लेकिन आज मौसम अच्छा नहीं है आप लोगों को वो निला आस्मान और बादल आज दिखने को नहीं मिलेगा तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं आतलांतिस सभ्यता के कहाने के साथ आप लोगों ने आतलांतिस सभ्यता के बारे में तो सुना ही होगा माना जाता है कि आतलांतिस उस समय धर्टी का सबसे खुसहाल जगह था दूर दूर तक हरे भरे मेदान थे बड़ी तदाद पे पसुपक्सी थे और फलो के बगीचे भी थे और वहां के लोग खुसहाल जिबन जी रहे थे लेकिन एक दिन अचानक प्रले आया और सब कुछ समाप्ट हो गया और पुरी सभ्यता का नामो निसान मिद गया पुड़ा अतलांतिस पानी के नीचे दूब गया ये तो था काफी पुड़ाना बात लेकिन अभी जो आप ये नदी देख रहे हैं यहाँ पर पहले ये नदी नहीं था यहाँ पर कई सरे गाउं थे यहाँ दूर दूर टक हरे भरे खेट के मेदान थे बड़ी तदात पे पसुपक्सी थे और जंगल भी थे और वहाँ के लोग भी खुसहाल जीवन जी रहे थे और धिरे-धिरे कई गाउं इस पानी के नीचे दूब गया ठिक अट्लांटिस सभ्यता की तरह अभी कोई नामों निसान नहीं है उन गाउं का मैं बात कर रहा हूं भारत के उत्तरपुवी रज्य असाम के एक गाउं रह मरिया और ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में ये जो विसाल नदी है ये है ब्रह्मपुत्र नदी यानी ब्रह्मा का पुत्र ये कितना विसाल नदी है इसका अंदाजा आप इस पिक्शार से लगा सकते हैं देखिए ये है डिब्रुगर एइपोर्ट जहां पर मैंने लेंद किया था और वहां से कुछ ही किलुमिटर की दूरी पर ये विशाल नदी आप देख सकते हैं लेकिन ये नदी यहां तक फेला हुआ नहीं था आज से 30-40 सल पहले यहां पर कई गाउं थे लेकिन धीरे धीरे नदी के टेज बहब से किनारे तुटने लगे और नदी का आकर बढ़ने लगा कोई प्रिवेंशन नहीं होने के करण से हलत यहां तक पहुंच गए कि एक के बार एक गाउं नदी में समाते चला गया कुछ लोग और पाल्टू जानबर भी मारे गए और आज ये नदी यहां के में इसकुल के पास तक पहुंच गया है इस नदी ने सिर्फ गाउं को ही अपने चपित में लिया है ऐसा नहीं है ये देखिए डिब्रुगर टाउन और इस ताउन के साथ नदी के आकार का कॉम्पेर करके देखिए इस ताउन का भी बहुत बड़ा हिस्सा अभी पानी में समा गया है जो यहां पर कभी था ठेंक्स तो गूगल अठ इंजिन टाइम लेप्स अभी हम समय में पिछे भी जा सकते हैं चलिए समय में पिछे जाकर ये देखते हैं कि इस नदी ने कैसे गाउं को अपने चपित में लिया था चलिए चलते हैं सन 1984 में तब देखिए ये नदी ऐसा था और अब समय के साथ सन 2016 तक ये नदी कैसे फ्यल गया है देख लिजिए डिफरेंस पता लगाने के लिए मैंने ये रेड लकिर भी लगा दिया अब देखिए अब देखिए सन 1984 में यहाँ पर कई गाउं थे और बस आठ सालों के बाद देखिए सब गयब हो गया आप अभी भी नदी के तुटा हुआ हिस्सा देख सकते हैं पूरी दुनिया अटलांटिस के बारे में जानता है और डुक जाहिर करता है लेकिन भारत के ही कई लोग इस जगह के बारे में और यहाँ के लोगों ने कितने दुख सहे हैं इसके बारे में नहीं जानते अगर ऐसा ही चलता रहा तो बाकी बचे गाउं के साथ कई सहर इस नदी में समाज आएगा तो दोस्तो आज का वीडियो यहीं पर समाप करता हूं अच्छा लगा तो लाइक और सेयर करें नए दर्सकों के लिए मेरा गुजारिस है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले नए वीडियो आप देख सकें और आपने अगर हमारे दुसरे वीडियो उसको अभी तक नहीं देखा है तो जरूर देखे तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ नमस्कार